हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। ये देखो भगवान का रूम मैंने साफ़ कर लिया है और बर्तन वर्तन धो के ला के रख दी हूँ और पूजा करने के लिए तुलसी जी की तैयारी कर रही हूँ और चलूँगी तुलसी माता की पूजा करने के लिए। कार्तिक चल रहा है ना तो कार्तिक में पूजा करना होता ही है तुलसी जी की, आप लोग भी करिएगा, बहुत अच्छा है और अच्छा होता है ऐसा बोलते हैं हमारे यहाँ। और मैं तो हर साल ही करती हूँ और मुझे लगा आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए। मॉर्निंग मॉर्निंग का टाइम है, सुबह छः बज रहे हैं, ये छः क्या लगभग छः भी नहीं बजे होंगे। और ये देखो मैं आ गई उधर से पूजा करके, भगवान जी के रूम में पूजा कर लेती हूँ और पूजा करके फिर चलूँगी किचन में, टिफ़िन उपन नाश्ता वास्ता कुछ कुछ बनाऊँगी। मेरे यहाँ फूल ले आती हूँ लेकिन फूल आया नहीं था, मैं भूल गई लाना फूल, तो आज आएगा तो फूल मैं लूँगी, ज़रूर लूँगी। और ये देखो ये सुबह सुबह का टाइम है और सुबह में पूजा हो जाती है ना, घर साफ़ सुथरा हो जाता है, थोड़ा झाड़ू पोछा हो जाता है, तो एक काम ख़त्म हो जाता है बहुत बड़ा। और उम्मीद करूँगी आप लोग को ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा आप लोग कि अच्छा लगा या नहीं लगा। आप लोग के साथ बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करूँगी मैं। ये देखो भगवान जी के यहाँ पूजा पाठ हो गई मेरी और आ गई मैं किचन में। किचन में तो मैं आ, मेरा टिफ़िन और नाश्ता बन गया था, एक से दो घंटे बाद मैं आप लोग से मिल रही हूँ, दो घंटे बाद मिल रही हूँ, क्योंकि सुबह सुबह ना कैमरे के सामने आने के लिए नहीं होता बच्चों के साथ में, इनके साथ में, क्योंकि इन इनको सुबह सुबह जाने की जल्दी रहती है और उसको भी स्कूल जाने की जल्दी रहती है, तो नहीं हो पाता। और ये देखो मैं रख देती हूँ दूध और चढ़ा देती हूँ चाय एक तरफ, थोड़े थोड़ी चाय थी तो उसमें मुझे लगा थोड़ा और दूध डाल के अपने लिए मैं चाय बना ली और चाय बना के अच्छे से आराम वाली चाय पीती हूँ मैं। ये जो ना 10 से 15 मिनट का टाइम होता है, ये मैं आराम वाली चाय पीती हूँ। और कितने लोग पीते हो ज़रूर मुझे बताइएगा। और ये मैं किचन साफ़ कर लेती हूँ। अगर किचन साफ़ नहीं रहता ना तो ऐसा दिल करता है किचन में से भाग जाओ <laughs> फिर, लेकिन करने को अपने को ही है तो फिर क्या करना पड़ता है, करना ही पड़ता है। फिर इधर देखो थोड़ा साफ़ सुथरा रहता है तो अच्छा दिखता है। इधर मैं मलाई पड़ी हुई थी, सुबह में ही मैंने छः बजे ही निकाल दिया था, छः या साढ़े पाँच बजे करीब ही निकाल दिया था मलाई। और फिर अभी मैं मार रही हूँ, इसको घुमा रही हूँ, हमारे यहाँ मारना ही बोलते हैं ऐसे, और आप लोग जो भी कह सकते हो। तो ये मैं अपने हाथ से हिला हिला के निकाल रही हूँ और ये निकल जाएगी अच्छे से। और ये देखो अच्छे से निकल गई है। और मैं कढ़ाई रख दी हूँ और उसमें डाल दूँगी मलाई को और बन जाएगा घी। और मैं लेती हूँ डेढ़ लीटर दूध और दूध लेती हूँ भैंस का, तो मुझे लगता है मेरा दोनों काम हो जाता है, दूध का भी काम हो जाता है और घी का भी काम हो जाता है। ये देखो कितना सारा है ना, इतने में कम से कम एक पाव से ऊपर घी निकलेगा, मतलब तीन सौ ग्राम करीब घी निकल जाता है।
तो मुझे ये सही लगता है कि दोनों काम हो जाता है मेरा और कभी कभी मलाई का भी काम हो जाता है, जैसे सब्ज़ी वगैरह में डालनी रहती है तो फ्रेश मलाई रहती है, घर की मलाई होती है तो मैं डाल देती हूँ और तीन तीन काम हो जाता है एक साथ में। और ये देखो घी बन के रेडी हो गया है और थोड़ा ध्यान दीजिएगा अच्छे से क्योंकि वो बहने ना पाए, उबाल आता है ना तो नीचे गिरने का डर रहता है तो फिर वो वेस्ट जाता है। ये देखो घी बन के रेडी हो गया है। अब मैं किसी साफ़ कंटेनर में निकाल लूँगी। देखो निकाल लिया है और पूरा घी बन के रेडी हो गया है। और इधर देखो सब्ज़ी भी आ गई थी तो मैं बोली चलो सब्ज़ी ले लेती हूँ और सब्ज़ी ले ली मैं और सब्ज़ी लेके पूरा साफ़ सुथरा अच्छे से कर दी। सब्ज़ी इसी लाके फ्रिज में डाल दी, लगे हाथ मैंने बोला ला दो फ्रिज में ही डाल देती हूँ क्योंकि फिर मुश्किल हो जाता है ना कि क्या करूँ क्या करूँ ऐसे लगता है। तो मैंने बोला चलो इसी लागे हाथ डाल देती हूँ। और मुझे सब्ज़ी बनानी है अभी, सब्ज़ी चावल रोटी दोपहर के खाने में। देखो फूल नहीं था ना तो मैं फूल भी ले आई और नीचे ही आता है हमारे बेचने के लिए। और आशा करती हूँ बताइएगा आप लोग को कि ये वीडियो कैसा लगा। उम्मीद करूँगी ज़रूर पसंद आएगा ये वीडियो। और कढ़ी पत्ता था, ये सारी चीज़ें थी। और देखो ये मैंने रख दिया है कुकर और जा रही हूँ मैं आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए और गैस जला दिया है, कुकर रख दिया है, हीट हो रहा है। और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को ज़रूर पसंद आएगी और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा, आपको अच्छी लगी या नहीं लगी दोनों बताइएगा। अच्छी भी, अच्छी लगी तो भी बताइएगा, नहीं अच्छी लगी तो भी बताइएगा। और ये मैंने देखो डाल दिया सरसों का तेल। और आप चाहे जो भी तेल यूज करते हैं, रिफ़ाइन यूज करते हैं तो रिफ़ाइन डाल दीजिएगा, सरसों का मैं हम लोग जैसे यूज करते हैं तो सरसों का डाल दीजिएगा। और ये मैं सरसों का तेल डाल देती हूँ, ये गर्म हो गया है अच्छे से, देखूँगी गर्म हो गया तभी जीरा डालूँगी। ये मैंने डाल दिया इसमें जीरा और ये डाल दिया हींग हींग चटक जाए, हींग चटक जाएगी, जीरा चटक जाएगा दोनों, सॉरी। और ये मैंने डाल दिया प्याज और प्याज को मैं अच्छे से पका लूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक। और प्याज पक जाता है ना तो थोड़ा टेस्ट अच्छा लगता है। और कोई भी सब्ज़ी थोड़ी अच्छी भुनी हुई सुनहरी रंग में तो वो अच्छी लगती है, टेस्ट अच्छा लगता है उसका। और इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा जिंजर गार्लिक पेस्ट। अभी तो मैं भूनूँगी ही थोड़ा सा और अच्छे से भुन जाएगा तब फिर इसको मैं थोड़ा थोड़ा सा देखो चला दी ना। अब इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी जिंजर गार्लिक पेस्ट। और जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने के बाद फिर इसमें मैं इसको मैं अच्छे से थोड़ा दस सेकेंड तक पका दूँगी क्योंकि उसका भी जो कच्चापन होता है ना वो निकल जाएगा। तो इसको भी देखो अच्छे से साइड साइड से ऑयल छोड़ दिया है। अब मैं इसको चला देती हूँ। देखो सब अच्छे से पक गया है, दिखने में अच्छा लग रहा है ना। और ये मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च और डाल देती हूँ गरम मसाला फाइनली। अब इसको डाल के अच्छे से भून लेती हूँ मैं।
भूनना मतलब चलाना होता है, अच्छे से चला लेती हूँ, इसी को बोलते हैं भूनना। ये मैंने दो कटे हुए, दो नहीं, तीन, सॉरी, तीन कटे हुए टमाटर थे मेरे पास, इसको मैंने डाल दिया और एक हरी मिर्च डाला है मैंने और इसमें डाल देती हूँ नमक और नमक डालूँगी तो टमाटर हो जाएँगे सॉफ्ट और इसमें डाल दिया मैंने मोटे मोटे पीसेस आलू दो और इसको भी अच्छे से चला लूँगी और ये भी सॉफ्ट हो जाएँगे। फिर उसके बाद इसको दो मिनट तक मैं रेस्ट रख रही हूँ पकने के लिए और ये थोड़ा पक जाएँगे। फिर इसको थोड़ा चलाते रहना साइड साइड में क्योंकि जले ना। और ये मैंने डाल दी हरी वाली मटर। हरी मटर नहीं है, ये सूखी मटर है। ये मैंने पाँच से छः घंटे भिगो रखे थे। ना ये सफल वाली मटर है और ना ये सीजन वाली मटर है। ये मैं पहले ही क्लियर कर देती हूँ। और क्योंकि ये सूखी वाली मटर है जो आप, जब आपके घर में सब्ज़ी समझ में नहीं आती ना तो जैसे चने हो गए, छोले हो गए, राजमा हो गया और मतलब कुछ भी बना सकते हैं। मटर हो गया तो ये मैं आलू मटर की सब्ज़ी ऐसे बनाती हूँ कभी कभी तो मुझे लगा आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए तो आप लोग मुझे बताइएगा कैसा लगा आपको ये सब, कैसी लगी ये सब्ज़ी। और ये मैं बंद कर दूँगी इसको, थोड़ा पानी डाल के एक गिलास और बंद कर दिया, चार से पाँच सीटी आ जाएगा। और फिर मैं इसको बंद करके पाँच छः सीटी आ जाएगी अच्छे से, क्योंकि मटर है ना तो पकती नहीं है जल्दी से। और ये देखो, हो गई मेरी सब्ज़ी तैयार, इसमें डाल देती हूँ खूब सारा धनिया। और देखो अच्छी लग रही है ना? ये देखो सब्ज़ी रोटी आप आके खा लो सभी लोग। हेलो, कैसे हो आप लोग? मैं तो अच्छी हूँ। और अभी आगे मैं आप लोग से फाइनली बात करने के लिए इस घड़ी को माइंड मत करिएगा। ये घड़ी है ऑटोमेटिक यहाँ जब मैं बैठती हूँ तो ये घड़ी दिखती है मुझे। और ऑटोमेटिक है, चलती भी है, बंद भी हो जाती है, कोई नहीं, इसको माइंड मत करिएगा घड़ी को, इसलिए मैं आपको पहले ही बोल रही हूँ। और जो भी है, और आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा पूरा देख के, और मुझे ज़रूर बताइएगा। आज मैंने दो दो रेसिपी सीखी, शेयर की है आप लोग के साथ, एक घी बनाने की और एक सब्ज़ी बनाने की। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप लोग कि कैसा लगा आप लोग को। और आप लोग अगर कमेंट में बताओगे ना तो मैं कुछ और अच्छा करने की कोशिश करूँगी आप लोग के साथ, शेयर करने की कोशिश करूँगी नई नई चीज़ें। और नई नई चीज़ें आपको हमारे वीडियो में देखने के लिए ज़रूर मिलेगा, हमेशा ही मिलेगा आप लोग को देखने के लिए नई नई चीज़ें, क्योंकि अभी तो शुरुआत है। <laughs> कहते हैं ना, अभी तो शुरुआत है। और ये है भैया साउथ। साउथ की चीज़ें आप लोग को दिखाने के लिए मैं ज़रूर पूरी कोशिश करूँगी और जो भी मेरे से बन पड़ेगा उतना मैं करूँगी आप लोग के लिए। लेकिन आप लोग कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा प्लीज़। मुझे ज़्यादा नॉलेज तो नहीं है इन सब चीज़ों के बारे में, लेकिन मुझे एक चीज़ इस वीडियो से सबका देख के मुझे समझ में आता है कि जो हमारी ये मेमोरी होती है ना, कि जितना टाइम हम जहाँ रहते हैं उतना टाइम हम अपना सब कुछ रूटीन दिखाते हैं ना।
तो ये कि ये हमारी यादगार बन जाती है। तो मुझे एक ये सच बता रही हूँ आपको ना, यही सारी चीज़ें मुझे इन मतलब यूट्यूब पे खींच के लाई है और कोई वजह नहीं थी। मेन वजह यही थी, मेरा दस ग्यारह साल हो गया मुझे यहाँ रहते रहते और ये सारी चीज़ें अगर मैं पहले ही की होती तो कितनी सारी अच्छी अच्छी मेमोरियाँ मतलब यादें बनी होती, जिससे बोलते हैं ना बहुत सारी अच्छी अच्छी यादें तो वो बनती। और चलो कोई नहीं, देर ही सही, लेकिन शुरुआत तो किए। तो मुझे ऐसा लगता है देर से ही किया, लेकिन शुरुआत तो किया और कोई नहीं, और थोड़ी बहुत जो गलती होगी वो लोग आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि हाँ ये गलती है, उसको सुधारने की मैं कोशिश करूँगी। और चलो अब मैं आप लोग से मिलूँगी कल की वीडियो में, कल की वीडियो में मिलूँगी या तो परसों की वीडियो में <laughs> मिलूँगी, क्योंकि मुझे ज़्यादातर नहीं होता है शूट करने के लिए, लेकिन जितना बन पड़ेगा उतना मैं शूट करके आप लोग को जो दिखाऊँगी। और उम्मीद करूँगी आप लोग को ज़रूर पसंद आएगा। Bye, good night, take care.